Recording club में सभी साथियों को अजमेर से जयवंती आसवानी का नमस्कार। एक मार्च 2019 आप सबके साथ हूँ the story of recording club part 37 लेकर। किसी ने सच ही कहा है कि समय से पहले और भाग्य से ज़्यादा कभी किसी को कुछ नहीं मिलता। और ये उक्ति उस दिन मुझे सच लगने लगी, जिस दिन की मैं स्कूल में पहली बार मनोहर और सुखलाल को रीडिंग कराने के लिए स्कूल गई। मैंने जब राइटिंग की दिसंबर माह में अर्धवार्षिक परीक्षा में राम लखा नाम के स्टूडेंट की, उसी समय मैंने बताया था कि मनोहर ने मुझे कहा था रीडिंग के लिए कक्षा बारह के छात्र थे मनोहर और सुखलाल। तो ये तो परीक्षा के दौरान ही तय हो गया था कि उनको रीडिंग करानी है और एक नियत दिन भी तय किया गया था। उस दिन मैं बहुत खुश थी क्योंकि इतनी लंबी जद्दोजहद के बाद, इतने लंबे इंतज़ार के बाद आज मुझे वो काम करना था जिसके लिए कि मैं मन से विचार ही त्याग चुकी थी कि मुझे स्कूल में रीडिंग करने का मौका मिलेगा भी। मैंने इसके लिए गिरिराज, जो कि स्वयं भी नेत्रहीन छात्र है, बहुत बहुत तह दिल से मैंने उसको धन्यवाद किया कि उसने मुझे भले ही राइटिंग का कार्य, लेकिन स्कूल में संपर्क स्थापित करवा दिया था। तो वो दिन तो मुझे याद नहीं है, लेकिन हाँ बस इतना याद है कि उस दिन मैं सुबह से ही बहुत एक्साइटेड थी कि आज मुझे पढ़ाने जाना है। और उसके लिए शाम भी बहुत बहुत ऐसा लग रहा था कि यानी मतलब कब शाम होगी और मैं जल्दी जाऊँ और रीडिंग कराऊं बस। और समय उस दिन कट ही नहीं रहा था, बहुत लंबा दिन मुझे लग रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि बस आज मुझे बहुत अच्छी जॉब मिल गई है, मेरी रुचि के अनुसार मुझे जाना है और बहुत ही अच्छे से मुझे रीडिंग करनी है। तो शाम को मुझे समय तो याद नहीं है, पाँच या चार या पाँच बजे का समय था, मैं स्कूल गई। प्लेग्राउंड उस समय भी बिल्कुल खाली था। मनोहर और सुखलाल मुझे गेट पर ही मिल गए थे और हम लोग स्कूल की तरफ़ गए। स्कूल में एक तरफ़ तो स्कूल है और दूसरी तरफ़ हॉस्टल है। तो स्कूल की तरफ़ गए, वहाँ पर सारे रूम्स क्रमवार बने हुए हैं। स्टार्टिंग में तो हॉल और स्टाफ ऑफ़िस वगैरह है और उसके बाद क्रम से रूम बने हुए हैं, एल टाइप बना हुआ है।
सारे रूम खाली थे। एक रूम जो शायद उनकी कक्षा का ही था, उसे उन्होंने खोला और वहाँ पर पढ़ने की व्यवस्था थी। कुछ सात आठ टेबल लगी हुई थी, स्टूल्स थी और सामने बड़ा सा टेबल था, वहाँ पर चेयर थी, वो टीचर्स के लिए बैठने की व्यवस्था थी। और मैंने जब चारों तरफ़ उस कक्षा को देखा तो बड़ी खराब हालत थी उस क्लास की। छत पर जाले लगे हुए थे, फर्श बहुत गंदा था और खिड़कियाँ पूरी धूल मिट्टी से भरी हुई थी। लाइट की जो बोर्ड थे उसमें भी यूँ ही तारे लटक रही थी। कभी भी मतलब अगर हाथ गलती से भी टच हो जाए तो करंट लगने की पूरी संभावनाएँ थी। स्कूल के चारों तरफ़ बहुत बड़ी बाउंड्री बनी हुई है, लेकिन साफ़ सफ़ाई की बात अगर हम करें तो बिल्कुल नील। बहुत ही गंदगी वहाँ स्कूल में उस समय थी। लेकिन इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकती थी और स्टूडेंट भी वो कुछ नहीं कर सकते थे। तो मैंने अपना ध्यान सिर्फ़ पढ़ाने पर केंद्रित किया। और कक्षा बारह की उस समय तुलसीदास जी की जीवनी उपन्यास था, जिसमें कि उनके जन्म से लेकर उनके विवाह, उनका कर्म, उनके मरण की सारी घटनाएँ थी, पूरा उनका जीवन उस पुस्तक में था। बहुत ही अच्छी किताब थी वो, और अभी भी अब चेंज हो चुका है कोर्स, लेकिन हाँ उससे संबंधित अभी भी पुस्तक है। तो उस किताब की रीडिंग हमने शुरू की और पाँच सात दिन में वो किताब जो है वो ख़त्म हो गई। तो मनोहर ने मुझे उस समय कहा कि आपकी रीडिंग बहुत अच्छी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा अच्छा है आपके पढ़ने का तरीका। तो पाँच सात दिन तो यही था कि मैं जाती और उन्हें पढ़ाती और वापस आ जाती, कोई बातचीत मेरी उनसे नहीं हो पाई थी। नए नए स्टूडेंट थे, क्या उनसे कहें? लेकिन फिर मैंने उनसे कहा कि स्कूल में अगर और भी बैच मुझे मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि मुझे ज़रूरत है। तब मुझे आज भी अच्छे से याद है, मनोहर ने मुझसे कहा, आपको किसी से कुछ नहीं कहना है, किसी से कोई बात नहीं करनी है और ना ही किसी को ये कहना है कि मैं पढ़ाना चाहती हूँ, क्या आप पढ़ना चाहेंगे? नहीं, अब स्टूडेंट आपके पास खुद आएँगे।
आपको आवश्यकता नहीं है। बस थोड़े दिन आप इसी तरह से अपना कार्य करते रहिए। लेकिन उस दिन जब मुझे पता चला कि रीडर्स की यहाँ बहुत प्रॉब्लम है और आज से नहीं, बहुत सालों से है। बच्चे रीडिंग के लिए बहुत परेशान रहते हैं। कुछ रीडर्स आते हैं, कुछ दिन पढ़ाते हैं और फिर बीच में छोड़ देते हैं, चले जाते हैं। बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं तो वहाँ भी बड़ी समस्याएँ आती है। ये कहिए कि जो बोर्ड क्लास के बच्चे थे वो तो रीडर्स को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। उस समय में अजय जी सर आते थे वहाँ स्कूल में रीडिंग कराने और एक सुशील जी सर थे, वो भी वहाँ पर रीडिंग कराने आते थे। जब मुझे मनोहर से ये बातें पता चली कि मतलब यहाँ पर रीडर्स की इतनी आवश्यकता है, लेकिन उसके बावजूद भी स्कूल की और हमारे घर की एक दीवार होने के बाद भी मुझे कोई रीडिंग के लिए स्टूडेंट स्कूल में नहीं मिला। ये बात न जाने क्यों मुझे अंदर ही अंदर परेशान कर रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने जिन लोगों से कहा, जिन स्टूडेंट से कहा, तो वो मुझे क्यों नहीं बता पाए? क्या उन्होंने मेरी बात को गौर ही नहीं किया? या फिर मैं जब जब स्कूल में आई तो मैं ही सही तरीके से अपनी बात स्टूडेंट तक नहीं कह सकती? कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उस दिन मनोहर की बात सुन के बड़ी मुझे हैरानी हुई और मैंने ये बात कही भी। तब मनोहर ने मुझे एक ही बात कही कि आप आए और स्कूल में बस बाहर ही आकर और एक दो स्टूडेंट्स आप कहकर चले गए। अगर आप हॉस्टल में आते या फिर स्कूल में आके डायरेक्ट बात करते तो आपको इतना परेशान नहीं होना पड़ता, इतना लंबा इंतज़ार भी नहीं करना पड़ता और इसीलिए आपको बहुत पहले ही ये काम मिल चुका होता। खैर, मैंने कहा ना कि समय से पहले इंसान को कुछ नहीं मिलता और उस दिन मुझे पूरा विश्वास हो गया था कि ये बात सही है। मेरा भी एक समय तय था और तय समय के अनुसार ही ईश्वर द्वारा मुझे स्कूल में वो रीडिंग का मौका मिला। कुछ दिनों तक ऐसा ही चलता रहा। बहुत ही परिवर्तन मेरी लाइफ में आ चुका था। उस एक घंटे में जब मैं स्कूल पढ़ाने जाती थी, एक तो यूँ लगता था कि चलो घर से थोड़ी देर बाहर निकल रहे हैं, और फिर जो मैं पढ़ा रही थी उस पढ़ाने से अंदर ही अंदर एक आत्मविश्वास सा जाग रहा था कि नहीं, मैं भी कुछ करती हूँ। हालाँकि मैं सिलाई का काम पहले ही करती थी, लेकिन मेरी रुचि पढ़ने में थी, मुझे वो काम मिला था तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। मैं हर दिन कोशिश करती थी कि आज उससे अच्छा और अच्छा और अच्छा करूँ। और हर्षिता जो थी वो भी स्कूल जा रही थी और वो भी पढ़ने में इंटेलिजेंट थी, तो अब जीवन में काफ़ी बदलाव आ चुका था, बहुत कुछ अच्छा हो रहा था।
बच्चे भी अपनी पढ़ाई कर रहे थे और मेरा भी काम ठीक चल रहा था। और कुछ दिनों बाद ही फिर मुझे मनोहर ने भैरूलाल जी से मिलवाया। उस समय वो शायद कक्षा नाइन्थ में थे और उनसे मेरी बात करवाई और वो भी रीडिंग करना चाहते थे। तो मेरे लिए तो ये बहुत खुशी की बात थी। भैरूलाल जी से ही मैंने बात की कि आप एक बैच तैयार कर लीजिए तो और अच्छा हो जाएगा। तो उस समय तो वही है कि दिसंबर ख़त्म हो चुका था, जनवरी का महीना चल रहा था तो मैंने सिर्फ़ उन्हें ही रीडिंग करवाई थी और उन्होंने कहा था कि नेक्स्ट ईयर जब हम स्टार्ट करेंगे पढ़ाई, तब बैच बना लेंगे। फ़िलहाल तो आप मुझे रीडिंग करवा दीजिए। तो और मेरे भी कॉलेज के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले थे, बीए फ़र्स्ट ईयर का जो फॉर्म मैंने कॉलेज में भरा था, लेकिन फिर भी मैंने छुट्टियाँ नहीं की और अपने एग्ज़ाम टाइम्स में भी जो रीडिंग का टाइम था वो मैं बराबर स्कूल में देती रही। क्योंकि रुचि के अनुसार काम कर रही थी तो शरीर में थकान नहीं होती थी कभी भी। खुशी इतनी होती थी कि मुझे सही दिशा मिल गई है। जो इतने समय से, इतने सालों से दिमाग में एक परेशानी चल रही थी कि क्या करूँ, क्या नहीं करूँ, कौन सा ऐसा काम करूँ जो मेरी लाइफ एक सेट हो जाए। हालाँकि ये नहीं था, मुझे नहीं पता था कि रीडिंग जो है वो इतनी लंबी चलेगी और एक नए ही रूप में इन फ्यूचर मैं इसे देखूँगी। लेकिन बस मुझे जब वो रीडिंग का काम मिला था ना तो मुझे ऐसा लगा था कि बस अब मैं एनी टाइम लाइफ में मतलब आराम से ये जॉब मैं करती रहूँगी और पढ़ाई मेरी चली रही है। मैं सच कहूँ साथियों, मैं पढ़ाई को लेकर भी इतनी सीरियस नहीं थी कि हाँ ट्वेल्थ तक तो मैं थी कि बीएसटीसी करेंगे और उसके बाद फिर टीचिंग की तैयारी करेंगे। लेकिन जब मैं फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम दे रही थी, तब मेरे हमारे माइंड में ऐसा नहीं था कि बीए हो जाएगा, सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर, फिर बीएड करेंगे और सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम देंगे या तब इतना नहीं सोचा। बस ये था कि ठीक है, आगे पढ़ाई में मन है तो पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं करनी पड़ती थी क्योंकि कॉलेज के स्टूडेंट्स आते थे तो उनके साथ ही मेरी रीडिंग भी हो जाती थी। और एक बात उस समय और बहुत अच्छी हुई थी कि मेरे पापा जो थे वो सेल्समैनी का काम करते थे, यानी बेकरी का जो काम था ना, वहाँ बेकरी से वो सामान लेकर और इस होटल पे, इस रोड पे, आदर्श नगर, नसीराबाद रोड पे जितनी भी होटल्स है, वो हर होटल पे हमारा कांटेक्ट था पापा का और वो सप्लाई करते थे। तो उस समय हम जिस घर में रहते थे, वहाँ बहुत जगह थी, बहुत काफ़ी बड़ा चौड़ा घर था। तो पापा अपने बेकरी का सामान जो है वो हमारे घर में रखने लगे थे। तो मेरी पढ़ाई का जो भी खर्चा था, वो सब मेरे पापा और मेरे भाई मुझे दिया करते थे। इतना परिवर्तन अचानक अगर किसी के जीवन में आ जाए तो मैं नहीं बता सकती। मतलब बहुत, जो चीज़ विश्वास नहीं थी वो सब हो रहा था। पढ़ाई सुचारू रूप से चल रही थी, रीडिंग स्कूल में मिल चुकी थी। पापा और भैया मेरी पढ़ाई में पूरी हेल्प कर रहे थे और बच्चों के साथ मैं बहुत खुश थी क्योंकि बच्चे बहुत एक्टिव और बहुत प्यारे थे। वैसे भी हर माँ के लिए अपने बच्चे बहुत अच्छे होते हैं। तो ये सब कुछ सुचारू रूप से चल रहा था, बड़ी आराम से चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं लाइफ में फेस हो रही थी उस समय तक तो। और फिर कॉलेज के एग्ज़ाम्स भी दिए, बीए फर्स्ट ईयर क्लियर हो गया मेरा। और नेक्स्ट ईयर स्कूल में जो हुआ अद्भुत, बहुत अलग था वो, बहुत अनोखा था। लेकिन था क्या, सुनेंगे फिर the story of recording club के अगले पार्ट में। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। शुभ संध्या।